मेरी बेटी के ससुराल के लोग इतने हैवान हो सकते हैं, यह सोचकर ही मेरी रूह कांप उठती है। शादी के बाद से ही बेटी को रोज मारते पीटते थे। पाँच दिन पहले तो हद ही कर दी, उसे जलाकर मार डाला। बिटिया कहती रहती थी, पापा मुझे यहाँ से ले जाओ। जब उसके पास पहुंचे तो वो जल चुकी थी, उसका केवल पैर बचा था। हमें न्याय मिल जाए इसलिए पुलिस वालों को पैर दे दिया है। बेटी को खो देने के बाद पिता ने थाने में रो रो कर ससुराल वालों की हैवानियत बताई। बिहार के भोजपुर के मुफस्सिल थाना क्षेत्र में यह झंझोर देने वाली घटना हुई है। यहाँ के बभनगावा गांव के रहने वाले अखिलेश बिंद की बेटी ममता को बीते सोमवार की रात उसके ससुराल वालों ने जलाकर मार डाला था। मामला अब सामने आया है। जी हां, आपको बता दें, पिता अखिलेश बिंद बेबस हालात में हैं। थाने में थैले में बेटी का पैर लेकर बैठे वह यही कहते मिले कि बेटी के ससुराल वालों को सजा दिला दो। थैले में मेरी बिटिया के पैर हैं, मैं उसे देख भी नहीं पाया। पैरों की बिछिया और पायल से ही पहचान पाया कि ये मेरी बेटी ममता है। अखिलेश बिंद ने बेटी ममता की शादी मई दो हज़ार इक्कीस में मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बरौली गांव निवासी शत्रुघ्न बिंद के साथ की थी। गांव में रहने वाले ममता के मामा ने यह शादी कराई थी। दरअसल अखिलेश बिंद अपनी पत्नी के साथ गुजरात के राजकोट में रहकर कामकाज करते हैं। बेटी गांव में मामा के साथ रहती थी। शादी के बाद से ही ससुराल वालों ने एक लाख रुपए की डिमांड शुरू कर दी। पैसा न देने पर मारपीट करने लगे। ममता के बड़े मामा बिगन बिंद ने बताया कि ममता ने मौसी से फोन पर बताया था कि उसके पति और ससुर राम प्यारे एक लाख रुपए मांग रहे हैं और रोज मारते पीटते रहते हैं। हम लोग पैसे नहीं दे पाए, इसलिए बिटिया को मार डाला। पिता अखिलेश ने पुलिस से शिकायत कर दी है। आगे आपको बता दें कि भोजपुर के ए एस पी हिमांशु ने बताया कि आरोपियों को अभी पकड़ा नहीं जा सका है, तलाश की जा रही है। शुरुआती जांच में पता चला है कि शव को चांदी थाना के सारीपुर विशुनपुर में सोन नदी घाट के पास पहले बालू में गाड़ा गया, फिर शव को निकालकर उसे जलाया गया। बाएं पैर का थोड़ा हिस्सा बचा था, जिसे लेकर पिता ने सौंपा है। गुरुवार को इस पैर को पटना में डी एन ए टेस्ट के लिए भेजा गया है। आरोपी पिता शत्रुघ्न बिंद और ससुर राम प्यारे बिंद के खिलाफ दहेज हत्या में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। Bureau report, I P N.
Audio Jungle. Audio Jungle.